Rate of flow of heat, interface temperature, equivalent thermal conductivity resistance and conductivity, मतलब equivalent thermal resistance and equivalent thermal conductivity of दो कंडक्टर, दो मतलब टू कंडक्टर, इंग्लिश में हिंदी मिक्स कर दिया हमने। यानी दो कंडक्टर्स को हम जोड़ने जा रहे हैं। दो तरीके से मैं जोड़ूँगा, एक मैं सीरीज में जोड़ता हूं ऐसे और एक मैं ऐसे पैरेलल जोड़ता हूं। तो पहले हम बात करते हैं स्लैब्स ज्वाइंट इन सीरीज। पहले है joint in series, joint in series क्या बता रहे हो? हाँ हाँ वही उसी को तो करेंगे ना। अब वो हम बाद में बात करेंगे ना, फिर अभी अभी कोई कुछ बात नहीं कर रहे। ज़रा देखिए ध्यान से, हम करेंगे क्या, दो कंडक्टर लेते हैं, ठीक है। लैंग्वेज मैं नहीं लिखवा रहा हूँ, लैंग्वेज जब हम जो बताते जाएंगे लैंग्वेज अपने आप बनती जाएगी। देखिए ये दो कंडक्टर हम बना रहे हैं एक साथ, अभी हम जोड़ते हैं उनको। ये दो कंडक्टर हैं और ये हमने ऐसे दो कंडक्टर हमने सीरीज में जोड़ दिए, फेस टू फेस जोड़े हैं, ठीक है। हमने क्या किया, एक कंडक्टर के, अच्छा इसका Thermal conductivity के वन है, इसकी Thermal conductivity के टू है। अब चूंकि फेस टू फेस जोड़ रहे हो तो जो एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन होगा वो सबका सेम होगा। पहले वाले की लेंथ एल वन है, दूसरे वाले की लेंथ एल टू है। और देखिए यहां से आपने हीट देना शुरू किया क्यू, इस एंड का टेम्परेचर थीटा वन है इन स्टेडी स्टेट। हम स्टेट देना है स्टेडी, मतलब हम तब तक हीट करेंगे जब तक कि इसके अलग-अलग क्रॉस सेक्शन हीट एब्जॉर्ब करेंगे, और जब हीट एब्जॉर्ब करना बंद कर देंगे और बाहर जो है एमिट करना शुरू कर देंगे, वो स्टेट हम ले रहे हैं थीटा वन और इस एंड का थीटा टू और ये इंटरफेस का थीटा। समझ में आई बात? तो अब एक एक चीज हमको निकालनी है, तो इस हेडिंग की सब हेडिंग बनेगी। पहला हम निकालने जा रहे हैं interface temperature. Interface temperature, देखिए एक तो होता है interface temperature, हम रट लें तो आप प्रोसेस देखिएगा समझ में आ जाएगा, जरा पहले सुन लीजिएगा। अब जब इसमें हीट फ्लो कराएंगे और आप कहेंगे स्टीडी स्टेट है, तो इसका मतलब स्टीडी स्टेट में फर्स्ट कंडक्टर और सेकंड कंडक्टर की rate of flow of heat same होगी नहीं होगी, यानी पर सेकंड जितनी हीट ये लेगा इसको ट्रांसफर करेगा, ये लेगा बाहर ट्रांसफर कर देगा। तो आप लिखेंगे rate of flow of heat of first conductor, rate of flow of heat of first conductor, हमने उसको मान लिया एच वन। देखो अगर फर्स्ट कंडक्टर को देखें तो ये थीटा वन है, ये थीटा है, थीटा टू है, एक एंड थीटा वन होगा, दूसरा एंड थीटा टू है, यानी आप कह सकते हैं K one A theta one minus theta upon L one, am I right, and that of second conductor. ये इंग्लिश सही लिखी ना, एंड दैट ऑफ मतलब वही चीज़ नहीं, हमने कहा मैथ Physics का आदमी हो सकता है इंग्लिश गड़बड़ लिखी हो। K two A second conductor में ये इनिशियल टेम्परेचर, ये final temperature, theta minus theta two upon L two, ठीक है। जब मैं बात करूंगा स्टीडी स्टेट की तो in steady state H one is equal H two होगा। In steady state H one is equal to H two, और इसका नाम मैं रख सकता हूं एच, मतलब इसको बाद में एच मान लेंगे हम, ठीक है। तो हम एच वन एच टू को इक्वल कर देते हैं, यानी K one A theta one minus theta upon L one is equal to K two A theta minus theta two upon L two. इसमें कैलकुलेशन मिस्टेक ना हो, वो ध्यान से एल वन एल टू का लफड़ा है, ध्यान रखिएगा। देखिए एक चीज़ दिख रही है, ए हम कैंसिल कर देंगे और क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो आएगा K one L two, bracket खोल रहे हैं, theta one minus K one L two theta is equal to K two L one theta minus K two L one theta two. अब चूंकि थीटा निकालना है, interface temperature थीटा है, तो थीटा के टर्म को उधर ट्रांसफर कर दो, तो आएगा K one L two theta one, theta two इधर ले आओ, plus K two L one theta two is equal to K one L two plus K two L one into theta. यहाँ से जो थीटा की वैल्यू आएगी वो आएगी K one L two theta one plus K two L one theta two upon K one L two plus K two L one. तो ये क्या निकल के आया? हाँ, तो ये आप वैल्यू याद कर सकते हैं, याद कर लो तो सो फार सो गुड, लेकिन ना याद करिए, इसका प्रोसेस याद करिए, ठीक है।
हाँ नहीं, क्या इक्वेट कर देते हैं, हाँ ये, ये इक्वेट कर दीजिएगा। तो ये तो आपका, ये तो आ गया interface temperature, ठीक। अब हम बात करने जाते हैं rate of flow of heat. तो इस थीटा की हम्म, हम्म, सही बात। अब जरा समझिएगा, अब आपको निकालना rate of flow of heat. अब चूंकि बात कर रहे हैं आप इक्विवेलेंट, सॉरी ये स्टेडी स्टेट की, तो स्टेडी स्टेट में theta one theta H one H two दोनों सेम होंगे, तो थीटा को उठा के या तो वन में रख दो या तो टू में रख दो, ये पहला इक्वेशन है या ये दूसरा इक्वेशन है। थीटा को कहीं भी उठा के रख दीजिएगा, आपको rate of flow of heat मिल जाएगी। तो अब बात करेंगे rate of flow of heat की। दूसरा है rate of flow of heat, मतलब ये इसकी सब हेडिंग है एक तरीके से, ये पहली हेडिंग है, ये इसकी सब हेडिंग है rate of flow of heat. उसके लिए क्या करेंगे, putting theta in equation one. तो जब इक्वेशन वन में हम करेंगे तो उसको एच वन नहीं मानेंगे, उसको हम एच मान लेंगे, क्योंकि मैंने पहले से ही एच मान रखा है। तो एच इज इक्वल टू, तो अब इसको रब कर देते हैं, ये एच हो गया, थोड़ा लेंदी है, लंबे लंबे वैल्यूज हैं। देखिए ये एच हो गया आपका, तो H is equal to K one A upon L one, ये देखिए ये हो गया थीटा वन माइनस थीटा, ये छोटी सी थीटा की value, K one L two theta one plus K two L one theta two upon K one L two plus K two L one. देखो अगर थोड़ा सा याद करने की तरीके से देखें आप, interface temperature आप ले रहे हैं, लेंथ अलग अलग है, ठीक है। तो जब हम पहले कंडक्टर का लेंगे तो के वन लेंगे और थीटा वन लेंगे, लेंथ दूसरे की ले लेंगे, तो ऐसे आप याद कर सकते हैं अगर याद करना चाहें, ठीक है। अब जरा इसको कैलकुलेट कर लेते हैं आप। तो ये हो गया आपका K one A upon L one. देखिए हम यहाँ एलसीएम ले रहे हैं, इसको मल्टीप्लाई कर रहे हैं, तो आएगा K one theta one L two plus K two L one theta one minus, bracket खोल रहे हैं, K one L two theta one minus K two L one theta two whole upon K one L two plus K two L one. अब जरा देखिएगा, के वन थीटा, ये तो कटेगा नहीं, कहीं दिख रहा है, नहीं कटेगा, ये के टू नहीं कटेगा, K two L one थी, K two L one theta one, K two कहीं गलत लिख गए क्या, के वन नहीं नहीं कैंसिल होगा भाई, कैंसिल होना है भाई, नहीं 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 यही कैंसिल होगा भाई, जितना स्टेप बड़ा थोड़ी आएगा। देखो के वन ये सेम है ना, वो ध्यान से वो इधर उधर लिखा हुआ है ना। अब देखो K two L one common है यहाँ पर, तो K one A upon L one था, यहाँ से K two L one common है, ब्रैकेट में क्या बचेगा, theta one minus theta two upon क्या बचेगा, K one L two plus K two L one. तो एच इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, देखिए L one L one cancel हो गया, तो ये आ गया आपका K one K two A, K one K two A theta one minus theta two upon L one cancel हो चुका है, K one L two, K one L two plus K two L one. ऐसा कर, करते हैं ऊपर नीचे के वन के टू से डिवाइड कर दो, तो एच इज इक्वल टू आ जाएगा A theta one minus theta two upon L one upon K one plus L two upon K two. ये आपका rate of flow of heat है। इसको एक क्वेश्चन नंबर डाल दो टू टू थ्री, थ्री डाल दो। ये rate of flow of heat निकल आया, हीट interface temperature निकल आया, ठीक है। अब देखिए तीसरी बार निकालने जा रहे हैं Equivalent thermal resistance. अब देखिए ध्यान से, आपको अगर rate of flow of heat निकालना है, है ना, तो आपको interface temperature तो निकालना ही पड़ेगा। यानी आपको आगे के जो प्रूफ हैं, बस समझ लीजिएगा, इधर देखिए आगे के जो वैल्यूज हैं Equivalent thermal resistance और Equivalent thermal conductivity, इनके लिए यहां तक आपको जाना पड़ेगा, ठीक है। या, मतलब पहले थीटा निकालना पड़ेगा interface temperature, फिर इक्विवेलेंट जो है वो rate of flow of heat निकालना पड़ेगा। अब देखिए, नहीं वी नो दैट भी कुछ नहीं होता है, फिर तो सब कुछ वी नो दैट हो जाएगा, फिर लॉन्ग प्रूफ हो जाएगा, तो एग्जामिनर लिखेगा we know that in the previous question I have given already question marks, what is the need to give marks again and again. ऐसा कुछ नहीं होता है। हाँ, अगर शॉर्ट क्वेश्चन है तो कर सकते हैं। अब हम निकालने जा रहे हैं equivalent, equivalent thermal resistance, thermal resistance. जरा समझिएगा, जब हम इक्विवेलेंट की बात करेंगे तो हम बात पूरे इस कंडक्टर की कर रहे हैं, ठीक है। तो उसका हम वैल्यू जो उसको हम मान लेते हैं वो क्या है, आर, ठीक है। तो अभी हम बता चुके हैं कि Thermal resistance का फॉर्मूला क्या होता है, temperature difference upon rate of flow of heat. तो R is equal to temperature difference क्या है, theta one minus theta two, पूरा ले रहे हो ना आप, upon rate of flow of heat क्या है, एच, और एच आप निकाल चुके हैं यहां से, ये दिख रहा है ना पूरा। तो आएगा theta one minus theta two upon H क्या है, A theta one minus theta two, और अपान जो है वो इधर आ जाएगा L one upon K one plus L two upon K two. साफ साफ दिख रहा है, ये कैंसिल हो जाएगा, तो ये हो जाएगा L one upon A K one plus L two upon A K two. अब जरा पीछे जो रेजिस्टेंस वाला फार्मूला अभी हमने बताया है उसमें आर को हमने एल अपान ए के प्रूफ कराया, हमने जो Thermal resistance का फार्मूला प्रूफ कराया है ये एल अपान ए के प्रूफ कराया हमने। इसका मतलब L one upon A K one बोलेंगे तो क्या होगा कि ये इसका रेजिस्टेंस है, और L two upon A K two बोलेंगे तो इसका रेजिस्टेंस है। तो ये प्रूफ हो गया R one plus R two. क्या प्रूफ हुआ कि equivalent thermal resistance is equal to the sum of the individual resistances. ये आपका Equivalent thermal resistance का फॉर्मूला हो गया। स्टेप बाय स्टेप पढ़ते जाओ, वही है ना कि पौड़ी पौड़ी चढ़ते जा, जय माता जी कहते जा, बस प्रूफ होता आएगा। एकदम से अगर पहुंचे आप कि पहुंच जाएंगे जो है त्रिकूट पर्वत पे, तो फिर दिक्कत होगी। वो माता वैष्णो देवी का दरबार है त्रिकूट पर्वत पे, इसलिए हमने नाम लिया। नहीं तो न्यूमेरिकल नहीं, न्यूमेरिकल तो इसमें डेरिवेशन के हिसाब से होंगे होंगे, मतलब आप प्रोसीजर अप्लाई करके न्यूमेरिकल लगा पाएंगे, डायरेक्ट फॉर्मूला नहीं यूज कर सकते। अब देखिए, जब मैं Equivalent thermal resistance निकालना चाहता हूं तो मुझे यहां तक जाना पड़ेगा, ठीक है। अब हमको निकालना है Equivalent thermal conductivity, तो अब conductivity निकालने के लिए आपको ये नहीं प्रूफ करना है, नहीं समझे, वहां तक तो पहुंचना पड़ेगा आपको, लेकिन Equivalent thermal conductivity के लिए आपको ये वाला स्टेप नहीं करना है, ठीक है। Equivalent thermal conductivity, conductivity, इसको मैंने के से डिनोट कर दिया। जरा समझिएगा, इसका मतलब पहले समझ लीजिएगा। Equivalent thermal conductivity जब मैं के मान रहा हूं तो हम पूरे कंडक्टर की बात कर रहे हैं, ठीक है। तो आप जानते हैं कि the rate of flow of heat, मतलब मैं पूरे कंडक्टर को एक मान लूं तो, क्योंकि ये तो आप दो मान के निकाले हैं, दो माने हैं, इसीलिए उनमें एक इंटरफेस आया था, उसका टेम्परेचर निकालना था। तो rate of flow of flow of heat in whole conductor, पूरे कंडक्टर में अगर हम rate of flow of heat की बात करें तो मैंने उसको मान लिया एच, क्योंकि अब आप कहेंगे भाई दूसरा नाम दीजिए, दूसरा नाम नहीं देना है ना, वो एच ही है, यहाँ भी एच, यहाँ भी एच, पूरे में एच, एच आई एच, बहुत सारे एच, नहीं एक ही एच। क्या फॉर्मूला होगा? K A theta one minus theta two, क्योंकि इसके एंड्स के टेम्परेचर लेने हैं, theta one minus theta two upon length क्या होगा, L one plus L two. ये क्वेश्चन नंबर हो गया फोर। अब जो रेजिस्टेंस वाला पार्ट है वो गायब हो चुका है, जो Equivalent thermal resistance का पार्ट वो गायब हो चुका है, वो यहाँ नहीं करना है आपको, यहाँ तक तो करना है आपको, लेकिन अब रेजिस्टेंस नहीं करना जब तक पूछा ना जाए आपसे। अब देखिए <coughs> ये जो एच है, ये जो एच है वो क्या अलग अलग है, दोनों को इक्वेट कर देते हैं, इक्वेटिंग इक्वेशन थ्री एंड फोर, तो ये क्या हो जाएगा, K A theta one minus theta two upon L one plus L two is equal to A theta one minus theta two upon L one upon K one plus L two upon K two. अब इस डायग्राम को हम रब करेंगे, बहुत देर तक ये बैठा बैठा अपना जो है आराम फरमा रहा है। जाओ बेटा। देखिए अगर इसको ध्यान से देखें हम तो ये ए कैंसिल हो जाएगा, नहीं हो जाएगा, थीटा वन कैंसिल हो जाएगा माइनस थीटा टू, ये L one plus L two उधर जाएगा तो के इज इक्वल टू आ जाएगा L one plus L two upon L one upon K one plus L two upon K two. तो this is the equivalent thermal conductivity of the conductor joined in series.
अब यहाँ एक स्पेशल केस आता है कि भाई ये जो कंडक्टर की लेंथ अगर सेम हो तो, तो आप लिखेंगे if L one is equal to L two हो, और हमने इसको मान लिया एल, लेट हमने एल मान लिया, ये लेट है वो वेट नहीं है, तो के इज इक्वल टू क्या होगा, L L plus L upon L upon K one plus L upon K two. तो इसको सॉल्व करेंगे तो ये टू एल हो जाएगा, two L upon L common ले लेंगे तो आएगा K one plus K two upon वाला के वन के टू ऊपर जाएगा, तो ये आ गया two K one K two upon K one plus K two. ये Equivalent Thermal Conductivity है
When the two conductors of equal lengths are joined in series.
अब जरा देखिए, हमने आपसे कहा, ये पूरा प्रूफ समझ आ गया, हमने आपसे ये प्रूफ तो करा लिया, ये मैं तो ठहरा मैथमेटिक्स का टीचर, मैं तो दिमाग मैथ्स का लगाता हूँ, मैंने ये प्रूफ आपसे नहीं कहा। जरा समझिएगा, आपने अर्थमेटिक प्रोग्रेशन पढ़ी है, अगर तीन नंबर एपी में है, एपी बोले तो नॉट आई, तो हम जानते हैं two B is equal to A plus C होता है, ठीक है। एक हार्मोनिक प्रोग्रेशन होती है, अब आगे क्लास में सिलेबस में तो नहीं है, लेकिन कॉम्पिटेटिव एग्जाम की दृष्टिकोण से, हाँ, मतलब अगर मैं कहूँ कि अगर A B C H P में है तो इसको अगर हम पलट देंगे one upon A one upon B one upon C, तो ए पी में हो जाएगा। तो अब ये ए पी में हो गया ना, यानी two times of this is equal to this plus this, मतलब two upon B is equal to one upon A plus one upon C, यानी two upon B is equal to A plus C upon A C, यानी B is equal to two A C upon A plus C. Actually में यहाँ बी बीच में है ना, तो ये हार्मोनिक मीन है, ये बीच में तो यानी बी यहाँ पर क्या है, हार्मोनिक मीन है ना, हार्मोनिक मीन। तो हमने प्रूफ क्या दिया, हमने कहा two conductors of equal length are joined in series, prove that their equivalent thermal conductivity is the harmonic mean of the conductivities of two conductor. अब लड़का तुम थोड़ा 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 हार्मोनिक हार्मोनियम बजा रहा है हार्मोनिक मीन में, तो वो गड़बड़ हो जाता है, ये लैंग्वेज कभी बदल जाती है, ठीक है।